प्रिय भक्त करों मैं गुरु मारक्मनी आपका स्वागत करती हूँ हमारे आज केस कारिक्रमी होली की पावन विला आ रहे हैं 9 मार्च 2020 को छोटी होली और 10 मार्च 2020 को खेलने वाली यानि रंग वाली होली मनाई जाएं तो सबसे पहले तो होली की बहुत-बहुत शुप कामनाई में आप सब को देती हूँ ये जो होली हो वो आपके जीवन में रंग भर दे जीवन को मीज़ा बना दे ऐसी होली इस वर्ष आप खेले ऐसी में प्रभू से प्राथ रखते हैं होली के साथ साथ रंग, गुलाल, हसी, मजाग, त्योहार, बहुत सारे लोगों से मिलना जुला, बहुत कुछ आता है लेकिन साथ में जो बुरे लोग हैं, जो हमारी शत्रू हैं, जो हम पे बुरी दुष्टी रखते हैं ये सब चीजें भी इस समय में उनका किया कराया मुपरचा भी, कहते हैं, होली पर किये गए जो उपाई होते हैं, तोटके होते हैं, किसी का बुरा भी होता है, या किसी का अच्छा भी होता है, वो होली पर बहुत ही फलित होता है तो इस दिर बहुत सारे नकरातमक सोच पाले रेखे भी कुछ ना कुछ दूसरे के लिए बुरा करने के लिए टोट के प्याधी करते रहे तो आप सभी उन सभी नकरातमक चीजों से, उन सभी पूरी दुष्टियों से, उन सभी शत्रों से रक्षा हो, उसके लिए मैं आज आपको उपाई बताने वाले हैं और साथ ही यदि आपके जीवन में ग्रे बाधा आरे हैं, आपके जीवन में कष्ट चल रहे हैं और बहुत समय से आप उपाई कर रहे हैं, लेकिन उपाई आपको कोई लग ही नहीं रहा है तो हुली का जो मुरत होता है, उस पे किये जाने वाले उपाई होते हैं, वो सरशेष्ट फल देने वाले होते हैं तो इसलिए मैं आपको जो उपाई बताऊंगी, यदि जीवन में कोई कष्ट हैं तो भी कर सकते हैं या केवल अपने और अपने परिवार की आप रक्षा और सुरक्षा चाहते हैं, तो भी आप इसे कर सकते हैं उपाई बहुत ही सरल है, हर राशी का जातक इसको कर सकता है सबसे पहले ये उपाई आपने होली का देहन वाले दिन करना है, यानि कि 9 मार्च 2020 को होली का देहन वाले दिल, इस उपाई को करने के लिए एक काला कपड़ा ले उस काली कपड़े में आपने काली तिल भरने है, साथ लॉंग, साबुत लॉंग जो होती है वो आपने डालनी है, आपने कुछ 50 ग्राम पीली सरसों जो होती है वो डालनी है, और थोड़ी सी चुटकी भर मिट्टी लेनी, ये सब डालने के बाद आपने इस काली कपड़े की पोठली बना लेते और पोठली बनाने के बाद साथ बार अपने उपर से आपने से वारना नाये और वारने के बाद होली का देहिन में यानि जहां हूली जलाई जाते हैं इस पोठली को आपने व्यक्ति आपका बुरा चाहता है उससे भी आपकी सुरक्षा कुती रहे हमारी शास्त्र कहते हैं दिवाली या हुली पे किये गए उपाय हमें शीक्र ही फल देने वाले होते हैं इसलिए इन बातों को आप ख्याल रखते हुए हुली का देहन में यदि आपको किसी भी प्रकार की परिशानी आ रहे हैं तो इस मुहरत में आप हुली का देहन में इस पोठली को अपने उपर से या अपने परिवार की किसी व्यक्ति के उपर से वार की दाल सकते हैं शद्धा जैसे ही आपकी परिशानिया भी इस होली भस्व हो जाए दस मार्च को रंग वाली होली यानि खेलने वाली होली है उस दिन भी यदि आप कुछ करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो रंग है अपने इश्ट देवता को अवश्य चगाए उनके चन्नों में थोड़ा सा गुला धोड़ा सा रंग जरूर लगाए उसके बाद ही होली खेलना प्रारप्त गए आप सभी को फिर से धेरो धेरो शुब कामनाई देती हूं होली की होली आपकी बहुत सुन्दर बहुत अच्छी हो बहुत रंग वाली हो और बहुत ही उत्साहा वाली हो आनंद वाली हो खुश और जियोत्य शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जानने के लिए हमारे द्वारा बनाई गही और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके आप देख दिरें